Hello everyone, स्वागते हैं आप सभी का एक और नए वीडियो में दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि हम Instagram profile से add tools के button को कैसे remove कर सकते हैं पिछले वीडियो में मुझे comment आये हैं कि भाई हम इस add tools के button को कैसे remove कर सकते हैं कैसे delete कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में आपको वही बताने वाला हूँ यहाँ पर मैं Instagram को open कर लेता हूँ सबसे बेले और दोस्तो अगर आपने Instagram पर मुझे follow नहीं किया है तो आप follow कर सकते हूँ link आपको description में मिल जाएगा and username आप screen पर भी देख पा रहे हो तो बात कर लेते हैं add tools बटन को कैसे remove करना है तो guys आप देख सकते हूँ यहाँ पर मेरे add tools का button show हो रहा है Instagram की profile पर अगर मैं यहाँ पर click करता हूँ तो यह promotion का पूरा interface हमारे सामने open हो जाता है और दोस्तों अगर आपको नहीं बता है कि Instagram पर add tools बटन का क्या use है इस option का क्या use है तो पिछले वीडियो आप देख सकते हूँ उस पर मैंने complete बदाया है इस option के बारे में तो आप उस वीडियो को देख सकते हूँ तो यहाँ पर बात कर लेते हैं इसको कैसे remove करना है सोबस्ट यहाँ मैंने second channel की profile open कर ली है देख सकते हूँ Instagram की यहाँ पर भी देख सकते हूँ add tools का option मुझे show हो रहा है तो इसको remove करते हैं उसके लिए आपको गया करना है उपर 3 line पर click करना है यहाँ पर setting के button पर आपको click कर लेना है उसके बाद आपको यहाँ पर account का option दिख जाएगा तो इस पर आपको click करना है यहाँ पर आपको नीचे scroll करना है कफी सारे option आपको दिख जाएंगे जैसे नीचे scroll करोगे तो आपको यहाँ पर option दिख जाएगा switch account type तो इस पर आपको click करना है हो सकता है आपको direct switch to personal account का option show हो जाए तो उस पर आपको click कर लेना है लेकिन यहाँ पर मेरे इस परकार show हो रहे हैं देख सकते हूँ switch to business account, switch to personal account तो मुझे अपने account को personal account में switch करना है तो उसके लिए मैं switch to personal account पर click कर लूँगा यहाँ पर कुछ इस तरीके का pop-up आएगा when you switch back to a personal account in app insight you will turn off मतलब आपके जो insights show हो रहे हैं वो option आपको show नहीं होगा insights का and आपको promotion का option भी show नहीं होगा जो की add tools का option ही है तो यहाँ पर आपन click करते हैं switch to personal account and जैसे click करेंगे देख सकते हूँ यह switch to personal account मतलब हमारी profile यहाँ पर personal account में switch हो चुकी है अब दोस्तों यहाँ पर आपन back करते हैं और देखते हैं कि वो option हमारा delete हुआ या फिर नहीं तो यहाँ पर profile पर click करता हूँ कर लिजे तक आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहें दोस्तों मिलेंगे ऐसे ही नए और इंट्रस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद वन्दे मात्राम